हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ रीना। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ Maggi का एक ऐसा चटपटा सा नाश्ता जो कि छोटों से लेकर बड़ों को भी बहुत पसंद आएगा। और इसकी खास बात तो ये है कि इसमें आपको Maggi को बॉईल करने की ज़रूरत नहीं है और ना ही हम इसमें बहुत ज़्यादा चॉपिंग करेंगे। अगर सुबह की भागदौड़ में आपके पास इतना टाइम नहीं होता है और आपको चाहिए कुछ ऐसी झटपट सी रेसिपी जो आप फटाफट से बना सकें, तो इस रेसिपी को ट्राई करना तो बनता है। तो फ्रेंड्स, वीडियो लास्ट तक देखें, पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर करें और साथ ही साथ ऐसी और रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। ये टेस्टी सा नाश्ता बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए कुछ ब्रेड स्लाइस, जिसके कि मैंने साइड्स काट कर अलग कर लिए हैं। अगर आपको राउंड शेप में या किसी भी शेप में ये नाश्ता बनाकर तैयार करना है तो आप उस शेप में भी ब्रेड्स को कट कर सकते हैं। अब हम लेंगे दूसरी तरफ बॉईल किया हुआ आलू। यहाँ पर मैंने छोटे साइज़ का एक आलू बॉईल कर लिया था और इसे ग्रेट कर लिया है। इसके बाद अब हम इसमें मिलाएंगे प्याज। यहाँ पर मैं दो से तीन चम्मच बारीक कटी हुई प्याज मिला रही हूँ। अगर आपको प्याज का टेस्ट ज़्यादा पसंद है तो आप इसे बढ़ा भी सकते हैं। अब इसके बाद हम इसमें मिलाएंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया। धनिया डालने से जो आपका नाश्ता है वो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगा। अब हम इसमें मिलाएंगे नमक। नमक अभी हम थोड़ा ही लेंगे। उसके बाद इसमें मिलाएंगे थोड़े से चिली फ्लेक्स। अगर आपके पास चिली फ्लेक्स नहीं है तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। अब इसे टेस्टी बनाने के लिए हम इसमें मिलाएंगे इसका मेन ingredient Maggi. यहाँ पर मैंने एक छोटे साइज़ का Maggi का पैकेट लिया है, जिसे हम हाथों से इस तरह से मोटा-मोटा क्रश कर लेंगे। जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया था कि हमें यहाँ पर Maggi को बॉईल करने की ज़रूरत नहीं है। अब Maggi के जो बड़े-बड़े टुकड़े हैं उनको हम तोड़ लेंगे। अब हम इसमें मिलाएंगे Maggi मसाला। इस मसाले में भी नमक होता है, इसीलिए हमने शुरू में नमक कम मिलाया था, तो इसलिए आप भी यहाँ पर ध्यान रखें। अगर आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा वेरिएशन कर सकते हैं, जैसे कि अपनी पसंद की सब्जियां डाल सकते हैं या फिर चाहें तो इसमें कुछ मसाले जो आपको पसंद हैं वो भी मिला सकते हैं। मगर मैं इसे बहुत ही सिंपल तरीके से बना रही हूँ, जिससे कि आपको बहुत ज़्यादा टाइम भी नहीं लगेगा और तब भी इसका टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। फीलिंग को अच्छे से मिक्स करने के बाद अब हम इससे बनाएंगे तीन अलग-अलग फ्लेवर के Maggi Toast. आपको कौन सा फ्लेवर सबसे ज़्यादा पसंद आया हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। सबसे पहले हम बना रहे हैं चीज़ Maggi Toast, जिसके लिए आप यहाँ पर कोई भी चीज़ स्लाइस ले सकते हैं। अगर आपके पास चीज़ क्यूब है तो उसे भी ग्रेट कर कर ले सकते हैं। तो अब चीज़ स्लाइस को हम ब्रेड पर रखेंगे। अब हम ऊपर से स्प्रेड करेंगे Maggi वाली फीलिंग। फीलिंग को हर तरफ अच्छे से फैला लेंगे और हल्के हाथों से दबाएंगे, जिससे कि जो फीलिंग है ब्रेड स्लाइस से अच्छे से चिपक जाए। तो ये देखिए पहला फ्लेवर तैयार है। आइए अब दूसरा देखते हैं।
अब दूसरी ब्रेड स्लाइस पर हम फैलाएंगे टमाटो सॉस। यहाँ पर आप कोई भी सॉस ले सकते हैं या फिर ग्रीन चटनी भी ले सकते हैं। अब इस पर भी हम फिलिंग को अच्छे से फैला लेंगे और हल्के हाथों से दबा लेंगे। तीसरा फ्लेवर है मेयोनीज़। ब्रेड स्लाइस पर एक छोटी चम्मच मेयोनीज़ अच्छे से स्प्रेड कर लेंगे और उसके बाद फिलिंग से ब्रेड स्लाइस को अच्छे से कोट कर लेंगे। तो इस तरह से हमारे ये तीन फ्लेवर तैयार हो गए हैं। आपको या आपके फैमिली मेम्बर्स को, बच्चों को जो भी फ्लेवर इनमें से पसंद हो आप वो बना सकते हैं। अब आता है लास्ट स्टेप, जिसमें मैंने लिए हैं सफ़ेद तिल। सफ़ेद तिल को हम ब्रेड स्लाइस पर अच्छे से स्प्रिंकल कर लेंगे, जिससे कि ये देखने में तो अच्छे लगेंगे ही, साथ ही साथ खाने में भी ये बहुत टेस्टी लगेंगे। तिल डालने के बाद हम इसे चम्मच से हल्का सा प्रेस कर लेंगे, जिससे कि ये मसाले से अच्छे से चिपक जाए। फाइनली चलते हैं इन ब्रेड स्लाइस को सेकने की तरफ। सबसे पहले तवे पर घी या बटर गरम करेंगे और तवे पर रखेंगे ब्रेड स्लाइस। ऊपर से कवर कर देंगे और एक से दो मिनट के लिए लो फ्लेम पर ही इसे कुक करेंगे। बीच-बीच में आप चाहें तो इसे चेक भी कर सकते हैं। जब ये एक तरफ से हल्की सी गोल्डन ब्राउन हो जाए, हम इनमें ऊपर से डालेंगे घी या बटर और इसके बाद इन्हें पलट लेंगे। पलटते समय आपको ध्यान रखना है कि फीलिंग ब्रेड स्लाइस से अलग ना हो जाए, जिसके लिए आप इस तरह से दो स्पून को यूज़ करते हुए इन्हें आसानी से पलट सकते हैं। पलटने के बाद इन्हें हल्का सा प्रेस ज़रूर करें। इसी तरह से बाकी की सभी स्लाइस को पलटते हुए दोनों तरफ से हल्का सा गोल्डन ब्राउन सेक लेंगे। तो फ्रेंड्स, आपने देखा इन maggi toast को बनाना कितना आसान है। ना तो हमें इसमें Maggi को बॉईल करने की ज़रूरत है और ना ही बहुत ज़्यादा चॉपिंग की। तो सुबह की भाग दौड़ के टाइम में हम कुछ ऐसा ही नाश्ता बनाकर खाना चाहते हैं जो कि झटपट बन भी जाए और टेस्टी भी हो। तो फ्रेंड्स, हमारी इस रेसिपी को एक बार मेरे स्टाइल में ज़रूर बनाकर देखें, आपको पसंद आएगी। रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।